नमस्कार, हैपी नुई येर टू आल, फ्रेंड्स आज अलाइंस कलब ओफ इस्ट कॉलकरता दुआरा पाकुलिया धाम सालासर में कंबल बित्रन का कारिक्रम किया गया आपने प्रकाश किल्ला जी का 29 सेकंड का एक वीडियो क्लिप देखा, आउडियो भी सुना, हमारे देश में बिर्ला जी के साथ, टाटा जी के साथ, अदानी अंबानी जी के साथ, और ग्रेट पार्ट इस गॉवर्मेंट के साथ, अब गरीब होते जाएंगे, ये सिन देखन में बहुत अच्छा लगता है, वैट आप सोची, कितना दिन और, 35 साल के बाद, हम लोग लाइन में खरा करा कर हमारे देशे गरीबी को इतने बड़े आकार से दिखाएंगे, वो भी लाइन्स क्लब के साथ, रोटरी के साथ, काफी सारे क्लब्स के साथ, काफी सारे इंडि पिट्र कदाम जादा है, सबजी कदाम जादा है, किसान जूज रहे हैं अपने प्राब्लेम के साथ, स्टूडेंट लोग को तो मालूम हैं हमारे देश में क्यों को करना क्या है, ABBP हो, SFI हो, 800 हो, छाचर परिशद हो, SFI हो, क्या फरक पड़ेगा, रंग जो भी हो, कुछ काम नहीं आने वाले हैं देश के, यही आर्गूमेंट में कर जाएगा कि बंदे भारत का स्पीट कितना था, बंदे भारत है तो इंडिया है, बंदे भारत है नहीं है तो शाइद अगर ठीक होता, अगर हर घरीब के घर में 8000 रुपया बेतन पहुंच जाता, तो वो वही चीछ खरीता है, जो कॉर्पोरेट बनाता है, तो कॉर्पोरेट और बरादमी होता है, कॉर्पोरेट को भी गरीब करने का तेरी का गवर्वर्नमेंट ने का beautiful लाद लिया है, कल एक जो कंबलदान, कपड़ादान गाली लगता है, अगर हमारे देश के, जो लोग यह इसर न्यूस बना के भेजते हैं, प्रकाश किल्दा जी को हम specially बोलेंगे, अगर हम लोग वेस्ट से capital बना पाते हैं, आपके लाइंस लग के हजारों हजारों लाखों लाखों मेंबर हैं, जो मैंने में एक दिग, अपने हाज से नहीं, सबको अपील करते, स्टूडेंस लोग को, देश के गरीब को, जो खबर का कागिश खाता बुक्स जमा देके जाएं, ये दो-तिन गुन नाम में बिग जाता है, यही पैशे से देश का social capital बनेगा, जहां बरा के हर इंडियन ज जुरेगा, ये बेच कर 20% for development of India, मैंने गरीब अपने industry खोल पाएगा, आप लोगों का हाज पकड़ कर, 20% salary to the committee, and 60% to help them by giving them money, not by blankets and cloths, क्या जाके वो लोग अपने पैसे से जो जीच का ज़रुआ था, वो खरीच सके, और इसको लाइन में नहीं खड़ा करा कर, बल्कि अग इसलिए कह रहे हैं कि शांतुनों ओधीकर ये पैरा ओलिंपिने जिसके पास नौकरी नहीं है, हमारे देश में जीन मिल जाएगा, हमारे देश में योगा सेंटर मिल जाएगा, बट हमारे देश में employment सेंटर by the people of India नहीं मिलेगा, आज का news इसी बारे में था, कि आप लोग क ऐसा सोच सकीएगा, कि हमारे देश का आदमी, हमारे ही देश में नौकरी जेनरेट करने के लिए सुभा से उठकर सोचता हो, मैंने में एक दिन काम करता हो, तो हर स्पोर्ट्स पर्शन को बोलेंगे, शांतुनों ओधीकरी को government ने नौकरी नहीं दिया, so what? हमारे देश में अगर आप ऐसा बैंक खोल सकते हैं, तो 8000 का नौकरी तो हम लोग दे सकते हैं, government का सोचे भी 500 तक अटका हुआ है, अगर वो किसी को constable बना भी देता है, agreement में, तो 6-6000 मिली जाएगा उसको, तो हम लोग 8000 का एक benchmark रख रहे हैं, अगर आप ऐसा newspaper बैंक खोल पाएं, जिसका नाम अभी समाजबंदू बैंक भी है, याकौन में चैनल में, शेराफ फुली में इसका नाम बदल दिया है, बट हम विश्यो बंदू सुसाइटी के भी All India Secretary हैं, तो हम लोग को जरूर से कॉल कीजिएगा, हाथ में एक ऐसा newspaper लेकर आपको फोटो जरूर से पीजिएगा, येस, वी आर इंटरेस्टेक्ट तो ओपन नूस्पेपर बैंक और स्रमाजबंदू बैंक, ये मुवमेंट अलोबर इंडिया नहीं अभी इंटरनाशनल हो रहा है, आज एक मिनिस्री पलिटी के साथ फाइनल बात होगा, तो उनके मेले में भी हम दोग रहें ताकि वो लोग अपने पास खड़े होने का पैला सिस्टेम बनाएं डेमोक्रेसी में, डेमोक्रेसी था ही क्या, ये ही तो था, by the people, for the people, of the people, not generating poor and giving them kambals and showing them in Facebook or anywhere, आज इंडिया को समधान चाहिए, आप से, हम नरेज जैन, मेरा चैनल देखने के लिए बहुत धन्यवाद, शेर और सब्सक्राइब करना मन भूलेगा, डोनेशन आप लोग भेजी सकते हैं, you can see our Google Pay number in the screen, thank you very much. तो आए, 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